बसुधेईब कुटुम्ब रुपी परिवारा बर्गंकुमन नमस्कार आजी आमे धन्तेरस्र महत्तो विशेरे जानिबा पुराण मतानुशारे समुद्र मन्थन समयरे सागरोरु कार्तिक मास कुरुष्नपक्षय द्वादसरे कामधेनू त्रयोदसरे धन्तरी द्वादसरे माकाली एबं अमाबास्चेरे माभगबती महालक्षमी आविरभाब होईतिले अर्थात प्रुथिविलोकरे अबदरण कर धन्योंतरी महाप्रभु त्रयोदोसी रे आविर्भाव हेवा कारणरु धन्योंतरी त्रयोदोसी कुहाजाई। एहाकु अपभरंश होई धन्तेरस होई जाईची। धन्योंतरी साक्षात विष्णूंकर ही अवतार जेकी आयुरुबेदर प्रवर्तक जहांकर चारटी भुजा उपर दुई भुजरे संख एबंग चक्र त्रुतिय भुजरे अउशध द्रभ्य एबंग चतुर्त भुजरे अम्रुतमय कळस रह्योची। आयुरुबेदर चिकित्षक माने आरोग्य देवताबली कही चन्ती। शेही अम्रुतमय अउशध खजी थिले। तांकरी बंग्सरे देवधास जीकी सैल्य चिकित्षार प्रथम विष्वविद्याळय कासीरे स्थापन करी थिले। जहार प्रधान आचर जतिले सुसुरुत देवधास अंकर सिस्य एबं विष्वामित्रंकर पुत्र थिले। से सुसुरुत संगीता लेकितले। से ही विष्वर प्रथम सैल्य चिकित्षक। एनु एही दिनकु बईद्य चिकित्षक अर्थात डक्टर मने अधिक मान्निवादरकार। धन्वंतरिंकर प्रिय धातो पित्तल एनु एही दिन समस्ते पित्तलर द्रभ्य घरकु आनिथांती। बुहुलोको लक्मिंक उद्धेशेरे सुना रूपा जाडु इत्यादिकु घरकु आनिथांती। किन्तु धन्वंतरी अर्थात नारायनंक उद्धेशेरे अपनो आनिवे। संख, पद्म, नारायनंकर प्रिय ध्रभ्य मद्यों आनिपारिवे। बॉईजयन्ती, माल, दन्वंतरी, जन्तर, एही दिन अम्रुत धराप्रुष्टकु आसुति बारू अम्रुत अम्रुपी द्रभ्य मद्यों आनिपारिवे। जमिति गृत, महु, क्षिर, दध्यों कीचिवी। एहा परे आयुर्वेदो बा बोईद्यो चिक्कित्षार आगमनर अर्थ संसाररे रोग कस्टर निबारण होई, संसारकु अम्रुत मयकरी अउशधरुपी अम्रुत ज्यानकु प्रदान करिवा। एणु एही दिन आपन घरकु अउशधमध्यों आनिपारिवे। सुन्ना किनिबा असुभनु हो, किन्तु सुन्ना लखमी उद्धेस्यरे। आजी कली सुन्नार विक्री पाइंकु आजाऊची कि सुन्ना किनिबा दरकार, उपा किनिबा दरकार एहा जथार्थ ता नुह। साधारन लोको घरकु पद्मटी आणि भगवान को समर्पन करन्तु आगियां। साधारन लोको घरकार विक्री पाइंकु आगियां।